नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु धवन और आज इस वीडियो में बेसिकली आप किससे जुड़ी हुई एक चीज़ बताऊंगा। जिनके स्पर्म काउंट लो होते हैं वो अगर एलोपैथ में जाते हैं तो वो आपको zinc के सप्लीमेंट लिख कर देते हैं। अब zinc के सप्लीमेंट क्यों लिख कर देते हैं, पहले उसके पीछे जान लेते हैं रीज़न। देखो, zinc एक एसेंशियल पार्ट है हमारे sperm प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए। बेसिकली zinc का काम होता है मेटाबॉलिज्म, या जैसे मैं बोलूँ कि मेटाबोलाइज करना आपके न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन को। इसीलिए हमारे जो sperm है वो ज़्यादा से क्या है, प्रोटीन के बने हुए, और जब वो प्रोटीन के बने तो उसको कोई सिंथेसाइज करने वाला कोई एक ऐसा एलिमेंट जिससे आपके sperm प्रोडक्शन बढ़े, तो वहां पर zinc एक कड़ी की तरह काम करता है। मान लीजिए कि इधर आपका प्रोटीन हो गया, इधर आपका स्पर्मेटोजोआ हो गया, zinc जो है वो बीच में मिलाने का काम कर रहा है, तो इसीलिए zinc की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। इसलिए अगर आप प्रिस्क्रिप्शन देखते हैं तो उसमें प्रोटीन भी दिया हुआ होता है, साइड बाय साइड आपको zinc भी मेंशन किया होता है कि आप zinc वाली चीजें लो, क्योंकि प्रोटीन एज एन आप फूड में ले लेते हो, दालों में खा लेते हो, या अगर आप कोई नॉनवेज खा रहे हो तो वहां से गैदर कर लेते हो, एग से ले लेते हो, बट zinc एकदम से आप नहीं लेते हो। ऐसा नहीं है कि हमारी डेली रूटीन में सीड्स आ रहे हों, डेली रूटीन में हम लेंटिल्स बहुत ज़्यादा खा रहे हों, तो वहां पर वो चीज़ लैक कर जाती है। तो इसी रीज़न से इसी रीज़न से हमें zinc को रिक्वायरमेंट पड़ जाती है देने के लिए। अगर zinc आपकी बॉडी में अच्छी मात्रा में जा रहा है और अच्छी मात्रा में आपका प्रोटीन जा रहा है तो आपके स्पर्मेटोजोआ में कोई इफेक्ट नहीं आएगा, बल्कि वो बढ़ेगा, वो आपकी sperm प्रोडक्शन को बढ़ाएगा। बट जहां पर zinc और प्रोटीन दोनों में ही थोड़ी थोड़ी दिक्कत आनी चालू हो जाएगी तो आपकी sperm प्रोडक्शन भी कम हो जाती है। जैसे कि हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा जिम करने वाले जो जाते हैं, जो हाई वेट लिफ्टिंग करते हैं, हैवी वेट लिफ्टिंग करते हैं, बहुत मसल बनाने की काम करते हैं, वहाँ पर थोड़े बहुत स्पर्म काउंट लो हो जाते हैं। उसके पीछे भी रीज़न यही होता है कि आपकी बॉडी गैदर कर रही है प्रोटीन की मसल को बिल्ड करने के लिए, वहां पर वो उस जगह को नहीं दे पा रही है। तो सिंपल सी बात है, लैक जो होता है वो कहीं ना कहीं हमारे शरीर में ही हो जाता है, जिसकी वजह से वो लैक हमारे sperm प्रोडक्शन में दिखता है। अब वहां पर zinc इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है जिसकी वजह से हमारी sperm प्रोडक्शन में भी इफेक्ट आ जाता है। sperm प्रोडक्शन माने कि, कि थोड़ी कम होनी चालू हो जाती है, हमारे स्पर्मेटोजोआ कम होने चालू हो जाते हैं। तो इसीलिए आपको जो एलोपैथ डॉक्टर्स हैं वो आपको zinc जरूर देते हैं, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। zinc देना मेरे हिसाब से सप्लीमेंट अगर आप ले रहे हो और आपको वो हेल्प दे रहा है तो उसमें कोई बुराई नहीं है। अब कुछ पेशेंट्स उसमें ये भी निकलते हैं कि मैंने zinc भी लिया, मैंने प्रोटीन भी लिया, बट मेरे sperm प्रोडक्शन नहीं बढ़ पा रही है। तो उसके पीछे दो कारण हो जाते हैं। उसके पीछे दो कारण हो जाते हैं कि आपकी जो बॉडी है वो zinc और प्रोटीन को इतना एसिमुलेट नहीं कर पा रही है जो आपको देना चाहिए था, जिससे आपको मिलना चाहिए था। उसमें आपका गट पूरा आ जाता है जिसमें डाइजेशन सिस्टम इन्वॉल्व होता है कि डाइजेशन सिस्टम थोड़ा सा वीक पड़ रहा है, जो आप इन सप्लीमेंटेशन भी ले रहे हो तो वो काम नहीं कर पा रही है। दूसरा एक चीज आ जाती है कि आपका स्पर्मेटोजोआ है जिसे जो बन रहा है, जो स्पर्म बना रही है स्पर्मेटोजेनेसिस, वो जेनेसिस जो है, स्पर्मेटोजेनेसिस जो है वो इतनी क्षमता नहीं दे पा रही जिसकी वजह से वो sperm production बढ़ा पाए, वो एक लिमिट पे जाकर रुक जाती है। अब बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनके पाँच मिलियन थे, छह मिलियन थे, वो बढ़ तो गए, वो अठारह मिलियन पे आ गए, पंद्रह मिलियन पे आ गए, बट उससे आगे नहीं बढ़ रहा। तो वहां पर ये भी चीज देखी जाती है कि वहां पर शायद आपकी क्षमता जो है वो थोड़ी सी कम हो रही है। तो ये सारी चीजें थोड़ी सी नोटिस करने वाली होती हैं। बट अब इसी वीडियो में मैं कुछ ऐसी चीजें भी बताने जा रहा हूं जो आपके sperm काउंट में काम करेंगी जिनके अंदर zinc मिल जाता है, जैसे कि खाने पीने की चीजें जो हम डेली रूटीन में ऐड ऑन कर सकते हैं। उसकी लिस्ट आपके सामने दिख रही होगी स्क्रीन पे, आप शायद इसको पॉज कर लेना वीडियो को, या इस वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लेना, जो सामने आपकी लिस्ट आ रही है उसका आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अब इसमें बहुत सारे सीड्स हैं, ठीक है, तो सीड्स जितने भी होते हैं उसमें zinc मिल जाता है तो हम ले सकते हैं। इसमें मैंने कोई नॉनवेज आइटम नहीं डाली, ऑलमोस्ट सारी की सारी वेगन चीजें हैं। इसमें सीड्स हैं, इसमें टोफू है, पनीर का अलग चीज मटेरियल है, बट सारी की सारी zinc जो है वो इन सारी चीजों में मिल जाता है और आप इनको लेकर डेली रूटीन में प्रोटीन और अपनी zinc की डेफिशिएंसी को पूरा कर सकते हो। तो इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो थोड़ी आपके लिए लगी तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के नमस्कार।